Welcome to my YouTube channel A to Z classes by Gaurav sir. दो लेक्चर आपका अपलोड हो चुका है Simple Interest का, आज ख़त्म कर लेंगे cuet वाले, क्योंकि एग्जाम पास है इसलिए तेज़ी से चल रहे हैं, तो टाइम न वेस्ट करते हुए आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। A sum of money amounts to 5200 in 5 years and 5658 rupees in 7 years. 5658 नहीं होगा, क्वेश्चन में कुछ मिसप्रिंट है, हाँ 5680, बिल्कुल 5680 rupees, 5680 rupees in 7 years. Then दो क्वेश्चन पूछता है, या तो रेट परसेंट पूछ देगा या आपसे प्रिंसिपल पूछेगा। अब देखो, अब ये सर कैसे करें, तो क्या हो रहा है, 5 साल में कोई आपका अमाउंट कितना बन जाए 5200 रुपया, और 7 सालों में बन जा रहा है 5680। तो ऐसे सोचो 5 इयर्स में क्या बन रहा है, तो अमाउंट है कितना 5200 रुपया। 7 इयर्स में क्या बन रहा है दोस्त, 7 इयर्स में बन रहा है 5680। अच्छा, ईयर्स का गैप कितने का, 2 इयर्स का, और अमाउंट का गैप क्यों गैप बढ़ता है, याद करो एग्जाम्पल, 100 रुपया आपने दोस्त को उधार दिया था, मान लो रेट परसेंट 10% था, 2 ईयर बाद वो आपको वापस देता तो क्या होता, आपको 120 देता, मान लो यही 3 इयर्स बाद देता तो 130 देता। तो ये तो हो गया 10 रुपीज़ का गैप। ये 10 रुपीज़ का गैप क्यों हुआ, क्योंकि ये 2 से 3 साल के बीच में मीन्स एक ईयर में इंटरेस्ट कितना बना है 10 रुपया। मीन्स जो गैप दिखाता है अमाउंट में वो कुछ नहीं होता, उतने देर का इंटरेस्ट होता उतने ईयर का। इस एग्जाम्पल को याद रखना, हमेशा काम आएगा। तो यहाँ से अब चलते हैं, 2 ईयर का इंटरेस्ट कितना बना दोस्त, 2 ईयर का इंटरेस्ट बना 480 रुपीज। तो 1 ईयर का इंटरेस्ट पहले निकाल सकते हो, बोले क्यों सर, बताता हूँ क्यों, क्योंकि तो 1 ईयर का इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट इन ए ईयर, एक ईयर में इंटरेस्ट क्या बनेगा, तो 480 बाई 2 मीन्स 240 रुपया इंटरेस्ट बन जाएगा। कितना साल में, एक साल। ये क्यों बता निकाला बताता हूँ। अब देखो किसी एक में तुम निकाल लो, जैसे 5 साल बाद अमाउंट बना है 5200 रुपया और गलती से और हमें 5 साल का इंटरेस्ट पता चल जाए तो प्रिंसिपल निकाल सकते हो, क्योंकि याद करो प्रिंसिपल इज इक्वल टू कैसे बताया था, principal plus interest is equal to मिलता है अमाउंट, तो बन सकता है ना। मान लो अमाउंट इंटरेस्ट पता चल जाए तो प्रिंसिपल इज इक्वल टू लिख सकते हैं अमाउंट माइनस इंटरेस्ट। तो 1 ईयर का तो 240, तो इंटरेस्ट इन 5 ईयर्स में क्या हो जाएगा, 5 ईयर्स में हो जाएगा 240 इंटू 5, that is कितना, 1200 रुपया बन जाएगा इंटरेस्ट कितना, 5 सालों में। तो 5 साल में इंटरेस्ट 1200 रुपया बना और आपको टोटल रिटर्न 5200 मिला, तो यहाँ से प्रिंसिपल नहीं निकाल सकते हो। बोलो सर बिल्कुल निकाल सकते हैं। प्रिंसिपल कैसे निकला, तो 5200 माइनस 1200 रुपया दैट इज 4000 रुपीज़। तो एक आंसर तो आ गया। ऐसा केस में यदि आपसे प्रिंसिपल पूछा जाए तो बन जाएगा 4000 रुपया।
क्लियर है? प्रिंसिपल कितना बन जाएगा? चार हज़ार रुपया। अब रेट सर कैसे निकालें? तो देखो पहला आंसर आपका कितना बन गया, बन गया four thousand rupees principal. Rate पूछा जाए तो एक स्टेप आगे निकालना पड़ेगा। जैसे rate percentage is equal to क्या, interest in one year, interest in one year divided by principal, ठीक है, इंटू हंड्रेड। जैसे याद करो हंड्रेड पे टेन परसेंट इंटरेस्ट मतलब क्या बताया था कि हंड्रेड रुपीज पे एक ईयर में इंटरेस्ट कितना मिलेगा, टेन रुपीज। एग्जाम्पल दिया, तो यहाँ पे प्रिंसिपल हंड्रेड ना है इसलिए निकालना पड़ेगा। तो क्या हो गया, इंटरेस्ट कितना मिला आपको वन ईयर का, यहाँ निकाला हुआ है टू फोर्टी डिवाइडेड बाई कितना फोर थाउजेंड और इंटू कितना हंड्रेड, डबल जीरो से डबल जीरो, जीरो से जीरो, सिक्स टाइम, मीन्स आपका इंटरेस्ट निकल गया कितना, रेट परसेंट सिक्स परसेंट। दोनों आंसर बन गया। रेट परसेंट यदि ऐसे क्वेश्चन में पूछा जाए तो सिक्स परसेंट और प्रिंसिपल कितना निकला फोर थाउजेंड। ऐसा क्वेश्चन में प्रिंसिपल पूछ देगा तब तो यहाँ तक काम चलेगा। मान लो केवल रेट भी पूछ देना तो आपको निकालना यहीं तक पड़ेगा। ठीक है, कर लेंगे। दूसरा क्वेश्चन बना करके दिखाओ, जल्दी से बन जाएगा तो समझ जाएंगे कि, जाएंगे कि आप लोग को समझ में आ गया। क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन है आपके पास seven hundred twenty in two years. Question आपके पास है, सेम क्वेश्चन है, seven hundred twenty in two years, in two years and दस सौ बीस in seven years, ten twenty in seven years. दोनों क्वेश्चन बनाए, आपको कैसे निकालेंगे। स्क्रीन को करो पाउस और बनाओ। क्या निकालना है दोनों में, तो दोनों में सेम चीज़ें निकालना है। क्या करोगे, क्या है सेम क्वेश्चन अभी बता चुका हूं आपको कि टू इयर्स में कितना बना है दोस्त, टू इयर्स में आपका अमाउंट बना है कितना सेवन हंड्रेड ट्वेंटी, तो सेवन इयर्स में कितना बन गया, तो सेवन इयर्स में आपका अमाउंट गिवन है वन थाउजेंड ट्वेंटी। अच्छा गैप कितने का, एक क्या मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है, गैप निकालो तो फाइव इयर्स का इंटरेस्ट थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड, तो इंटरेस्ट इन वन ईयर कैसे निकालोगे, तीन सौ डिवाइडेड बाई पाँच मीन्स रुपीज सिक्सटी निकाल सकते हैं, रुपीज सिक्सटी। एक साल में इंटरेस्ट कितना, सिक्सटी। तो अब निकाला जाए प्रिंसिपल, यदि आपसे पूछा जाए तो कोई भी करो, दो इयर्स का पहले आप इंटरेस्ट निकाल लो, तो इंटरेस्ट इन टू इयर्स क्या करोगे, तो सिक्सटी इंटू टू हो जाएगा कितना, वन हंड्रेड ट्वेंटी। इसलिए प्रिंसिपल आपसे पूछा जाए तो कितना, दो साल में अमाउंट कितना बना था, तो seven twenty minus one hundred twenty that is rupees six hundred. क्या निकल गया प्रिंसिपल। अच्छा कोई बोल सकते हो कि सर ऊपर वाले से ही क्यों निकाले, हम सेवन वाले से निकाल के दिखाओ। बिल्कुल निकाल लो। एक ईयर का इंटरेस्ट सिक्सटी रुपीज, तो सेवन ईयर का कितना हो जाएगा, सेवन इंटू सिक्सटी मीन्स चार सौ बीस रुपया, ठीक है। तो आपसे फिर सेवन, प्रिंसिपल पूछा जाए तो कैसे निकालोगे, तो यहाँ से भी प्रिंसिपल आप निकालोगे तो दस सौ बीस माइनस चार सौ बीस कितना आ गया, छः सौ रुपया ही तो आ गया। किसी भी केस से निकालोगे प्रिंसिपल तो कांस्टेंट ही होता है ना, प्रिंसिपल छः सौ रुपया ही आ गया। क्लियर है यहाँ तक। अब इंटरेस्ट का रेट निकालने पूछूँ तो बताया वन ईयर का इंटरेस्ट कितना, रेट परसेंटेज इक्वल टू कैसे निकालोगे, तो वन ईयर का इंटरेस्ट आपका मिला हुआ था कितना, सिक्सटी रुपीज, प्रिंसिपल कितना है आपका मिला हुआ छः सौ रुपया, और इंटू लगा लो हंड्रेड, क्या जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, छः से छः, मीन्स रेट परसेंटेज का आंसर आपका क्या हो जाएगा, टेन परसेंट आ गया आपका रेट परसेंटेज। क्लियर है। दो क्वेश्चन इस फॉर्मेट पे करवा दिया, या तो रेट परसेंटेज पूछे तो भी आपको प्रिंसिपल निकालना ही पड़ेगा तभी रेट निकलेगा, और नहीं तो प्रिंसिपल पूछे तो रेट नहीं निकालना पड़ेगा, आराम से निकाल लोगे। ऐसा जल्दी चांस नहीं cuet में पूछा। मान लो इस साल थोड़ा टफ बनाया क्योंकि लास्ट ईयर तो बिल्कुल आसान बना दिया था, तो क्या करना है, तो भी ऐसा बना लेना है। यहाँ तक क्लियर है। अब एक दूसरे टाइप का क्वेश्चन आप कर लेते हैं, जो देखते हैं यहाँ पे क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन मेरे सामने है, इस तरह का क्वेश्चन है। ये sum of eight hundred rupees amounts to nine hundred twenty in three years. A sum of eight hundred rupees in three years, ठीक है, इन थ्री इयर्स। आगे चले, एट simple Interest, ठीक है, at simple interest at S I, ठीक है। If amount is increased by three percent, amount बोल रहा हूँ, if rate is, if rate is increased by three percent, the same sum of the same amount The same sum will be how much in 5 years, will be how much in 5 years. Important questions. क्या है क्वेश्चन आपके सामने? क्वेश्चन है कोई सम 800 रुपया 920 बन जाता है 3 सालों में। क्लियर है? जैसे 800 बन गया कितना, 920, कितने ईयर में, 3 इयर्स में। ठीक है, तो बोल रहा है रेट परसेंट यदि बढ़ा दिया जाए कितने से, 3% से, तो 5 इयर्स में कितना बनेगा। अच्छा एक चीज़ ध्यान से बताओ, मान लो ऐसे एक ईयर में नॉर्मल रेट पे इंटरेस्ट कितना बनता, एक अभी जैसे 3 इयर्स में इंटरेस्ट कितना बन रहा है 120, 800 था 920 बन गया 120। 1 ईयर में इंटरेस्ट कितना बनता, अभी कुछ रेट पे मत जाओ, तो 120 बाई 3 कितना बन जाता, 40 रुपीज। तो अभी ऐसे सोचो कि मान लो इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ता तो कितना बनता 5 इयर्स में, 5 इयर्स में कितना बनता हमें बताओ, क्योंकि एक साल में 40 रुपीज बन रहा है तो 5 सालों में 40 इंटू 5 बन जाएगा कितना, कितना बनता, तो 800 प्लस 200 हज़ार बन जाता। कैसे सर? या ऐसे भी सोचो 920 तो 3 साल में बन गया था और एक साल में हमें पता चल गया 40, तो अगले 2 साल में 80 रुपये और बनता तो 1000 रुपया बन जाता नॉर्मल रेट से। लेकिन ध्यान से बताओ, बोल रहा है कि रेट इंक्रीज कर जाए 3% से, तो भाई 3% से जब इंक्रीज कर रहा है, ठीक है, जब 3% से आपका इंक्रीज कर रहा है कितने सालों में, एक साल में, तो 5 सालों में 15% इंक्रीज करेगा ना। 5 सालों में आपका क्या करेगा, 15% इंक्रीज करेगा। मीन्स ये एक्स्ट्रा इसका 15% और ऐड करोगे। क्यों? क्योंकि देखो रेट परसेंट बोला, ये तो सिंपल रेट से जो पहले था उससे निकाला आप, निकल गया 1000 रुपया। एक्स्ट्रा 3% एक साल में, तो 5 सालों में 15% होगा ना। इसका 15% का वैल्यू निकालो, 10% का बता चुका हूँ 80, तो 15% का 120 मीन्स 120 रुपीज और ऐड करोगे तो क्या निकल जाएगा आपका 1120 रुपया वो अमाउंट बन जाएगा। कितने ईयर्स में बन जाएगा, सेम रेट से 5 सालों में। अब देखो, अब एक बार रेट निकालते उसको 3 से सम करते फिर निकालते, बहुत लंबा बनेगा, थोड़ा सा टेक्निकल सोच लो के बन जाएगा बिल्कुल, और कुछ नहीं करना है, टेक्निकल आप सोच लोगे बन जाएगा। ऐसा क्वेश्चन कुछ नहीं करना होता है, इसीलिए ऐसा क्वेश्चन बनाती है। एक क्वेश्चन और इस पे दे देता हूँ जिसे नहीं समझ में आया बस फिर समझा रहा हूँ। एक ईयर का इंटरेस्ट निकाल लिया 40 रुपया, समझ गया, 5 ईयर पे 200 बनता इंटरेस्ट, 1000 होता यदि रेट नहीं बढ़ता। रेट चूंकि 15% और बढ़ा दिया हूँ तो हमने क्या किया 120 रुपया और बढ़ा दिया, मीन्स 1120। एक क्वेश्चन और मेरे पास इस फॉर्मेट पे 800 अमाउंट टू 920 इन 3 ईयर्स, यहाँ तक तो ठीक है। नेक्स्ट थोड़ा सा चेंज हुआ है, क्या है, 3 years if rate percentage increase by 3% same amount in the same period. अच्छा If the rate percent is 3, the sum of amount will be how much in the same period? In the same period. इसमें 5 साल नहीं बोल रहा है, 3 ही साल। In the same period. Same question है, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है आपके पास? क्वेश्चन है आपके पास कि 800 रुपया था, 920 बना था दोस्त, कितने ईयर्स में? 3 ईयर्स में, ठीक है। मीन्स 920 बना 3 ईयर्स में। अब तो और कुछ नहीं करने का जरूरत है। अच्छा ये सोचो, एक साल में 3% बढ़ गया तो टाइम पीरियड तो सेम ही है ना, इस बार टाइम पीरियड नहीं बढ़ा है तो और कुछ सोचना नहीं है। तो 3 साल में कितना परसेंट बढ़ेगा? 9%। और ये 9% एक्स्ट्रा किसका निकालोगे? तो ये 9% आप एक्स्ट्रा निकालोगे 800 का, 800 का 9% निकालोगे, 800 का 10% 80 होता, 1% 8 होता, मीन्स 9% 72। तो एक्स्ट्रा अमाउंट कितना बन जाएगा? तो रेट परसेंट बढ़ाने के कारण 72 रुपये और एक्स्ट्रा बनेगा, इसलिए आपके पास अमाउंट कितना बन जाएगा? रुपीज 992। आंसर क्या हो जाएगा? 992 रुपया। मीन्स इस फॉर्मेट पे आपका सेकंड क्वेश्चन, ऐसा फॉर्मेट कभी रेट मत निकाला, डायरेक्ट ऐसे सोच लेना, बिल्कुल आसानी से बन जाएगा। क्लियर है? ये पूछ सकता है क्योंकि ये सिंपल सा क्वेश्चन होता है, लेकिन लोगों को बहुत लंबा बनाने का आदत हो जाता है, लंबा बन जाता है, इसलिए इसको ध्यान देना, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है। और एक आध क्वेश्चन ऐसा देख लिया जाए, बिल्कुल एक क्वेश्चन देख लिया जाए जो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये पूछा जाता है इस तो इस टाइप के क्वेश्चन फॉर्मेट को यहीं पे रखते हैं। क्लियर? एक क्वेश्चन और देख लो, एक क्वेश्चन आपके पास क्या है, ये आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। A person invest one by third of his capital at seven percent. A person invest, person invest one by third of his capital at 7%, ठीक है, पर एनम, वही वन बाई फोर्थ है एट परसेंट पर एनम लगा लो, one by fourth at eight percent per annum, ठीक है, and the rest amount at ten percent per annum, and rest amount at 10% per annum. After 1 year he gets 561 as total interest. As total interest. Find his total investment.
अब ऐसा क्वेश्चन में सबको मन कर रहा होगा सर एक स्लेट करें क्या करें बना लें, छोड़ो यार, ऐसे सोचो one by three one by four, LCM क्या ले सकते हो, थ्री और फोर का एलसीएम ट्वेल्व होता है, क्लियर है यहाँ तक। तो मान लिया कि पर्सन ने, अभी इसका थोड़ा मल्टीपल में ले लेना, ट्वेल्व हंड्रेड ले लो, इन्वेस्ट किया था, क्यों सर, क्योंकि परसेंटेज निकाला है ना, तो डबल जीरो कैंसिल आउट होगा। अच्छा ट्वेल्व हंड्रेड का वन बाई थर्ड पार्ट क्या निकालोगे, फोर हंड्रेड लिख दूँ, अगला ट्वेल्व हंड्रेड का कितना पार्ट दोस्त, तो ट्वेल्व हंड्रेड का वन बाई फोर्थ पार्ट क्या निकाल दूँ, ऐसे लिख लो, वन बाई फोर्थ पार्ट निकाल सकते हो थ्री हंड्रेड, बचेगा कितना फाइव हंड्रेड रिमेनिंग, बारह सौ में चार सौ तीन सौ निकाल लिए पाँच सौ, चार सौ को लगाया कितना परसेंट से, सेवन परसेंट से, तो चार सौ का सेवन परसेंट, एक साल में इंटरेस्ट सेवन परसेंट इसका डायरेक्ट अट्ठाईस यूनिट, तीन साल का एट परसेंट, एक साल में इंटरेस्ट कितना चौबीस रुपया, और फाइव ईयर्स का कितना टेन परसेंट, फाइव ईयर्स का इंटरेस्ट टेन परसेंट, तो एक साल का इंटरेस्ट कितना पचास, टोटल इंटरेस्ट एक ईयर में कितना हो जाएगा, तो वन हंड्रेड टू यूनिट, कितना वन हंड्रेड टू यूनिट। अच्छा यही वन हंड्रेड टू यूनिट का तो वैल्यू है गिवन आपके पास, एक ईयर में इंटरेस्ट कितना फाइव हंड्रेड सिक्सटी वन, तो वन हंड्रेड टू यूनिट का वैल्यू रुपीज़ फाइव हंड्रेड सिक्सटी वन, तो वन यूनिट का वैल्यू आपसे निकालने बोला जाए तो क्या हो जाएगा पाँच सौ इकसठ बटा एक सौ दो, कितना एक सौ दो। इसलिए आपसे मान लो पूछा जाए कितना इन्वेस्टमेंट ही तो पूछा था, तो ट्वेल्व हंड्रेड यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हो, तो ट्वेल्व हंड्रेड का निकालोगे तो क्या हो जाएगा five six one divided by one hundred two into कितना बारह सौ। कैसे निकाल लिया, इक्यावन से देखो दिख रहा है टू टाइम्स एलेवन टाइम और क्या सिक्स हंड्रेड, क्या हो जाएगा आंसर इलेवन इंटू सिक्स हंड्रेड। आपका इन्वेस्ट कितना रुपया किया था, आपने इन्वेस्ट किया था छियासठ सौ रुपया, रुपीज सिक्सटी सिक्स हंड्रेड आपका आंसर हो जाएगा। मीन्स छियासठ सौ रुपया आपने क्या किया था, इन्वेस्ट किया था। तो Simple Interest को यहीं तक रखता हूँ, चैप्टर हो गया ख़त्म, रिवीजन कर लो, इससे आगे नहीं पूछेगा, ये तो प्रॉमिस है। फिर सेम रिक्वेस्ट, लाइक करें वीडियोज़ को, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी करते रहें। Thank you.